आज हम बनाएंगे रगड़ा पेटिस जिसके लिए हमने एक किलो आलू लगेंगे इस तरह से हमने इसे साफ थोके एक कूकर में बॉइल करने हम इसे रख देंगे और हमने 800 गिराम बटाने लिया है जो हमने टोटल चार कप बटाने लिया था यह सूके बटाने थे तो इसे हमने रात भर भिगो के रखा था से और उसे फिर से छनी में चान लिया तो इसे भी हम पानी दल के और नम्मक दल के बॉइल कर लेंगे रगड़े के लिए और आलू को भी हम बॉइल कर लेंगे पेटिस के लिए फिर हम बाखी की चीज़ा आपको बाद में बता लिए चलिए अब हम आलू गलने के लिए रख लेंगे उसके बाद हम बटाने गला लिए पेटिस और आलू रगड़े की चीज हम रगड़े में जो डालने वाले हैं और पेटिस में जो डालने वाले हम आपको फिर और बाद में बताते हैं सबसे पहले हम हमने पैटीस के लिए आलू गला के रखती हैं तो हम उसमें जो चीज लगेंगे वो आपको हम बाद में बताएंगे आलू में डालने के लिए लेकिन रगड़े के लिए हमने जो ये बटाने भीगा के रखे थे तो इससे हम एक कूकर में डाल देंगे और हमें देड़ सो गिराम आलू लगेंगे तो हम ये इसके साथ बॉयल करने डाल देंगे बटाने और आलू, नम्मक और थोड़ा सा एक टेबल स्पून उतना तेल डाल के से गला लेंगे फिर बगार में हमें हरी मिर्ची लगेगे, हमने तो यहाँ पर पांच, चार पांच हरी मिर्ची लिया है देड टेबल स्पून जीरा पॉड़ा लगेगा और दो टेबल स्पून धनी पॉड़ा लगेगा और तीन टेबल स्पून हमने अध्रक लेसन का पेस्ट लिया है सकते चार-पाच लाउंग तीन इलेची एक दो छोटे दालचीनी की टुकड़े और यह दो तेस पत्ता और इतना बिल्कुल छोटा साइट तोड़के हमने जैफल का टुकड़ा लिया यह इन सब को भून के पिस लिए निकसर में तो चलिए और यह प्यास हमें बगार में इसे बॉइल करके इसकी प्यूरी बना दिये तो हमने यह टोटल तीन पॉट अमाटे लिए यह हमारे आलू हमने यह पेटिस के लिए गलाए थी इसमें हमने एक टेबल स्कून नम्मक डाला है और यह हमें बटाने लगेंगे हमने फ्रेश बटाने लिया है रगड़े के लि हे एक कीलो आलू की सापसे इसमें पावसर बटान दाल रहे यह इसमें मिक्स कर दिशक डिन हमाट अच्छे से मैश कर दिंगे फिर्स में हम एक कब भरके ब्रेट क्रम्स क है के मिठसर में भूस है द डाल रहा है तो यह एक कप भर ज्वलम ढोल है्नि कि 200 तुम च ओप लगें अरदन्हें दिव्erme हमें 3-4 अदिया के लिए ने शिना वारिक अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिला इसमें इसमें बरेट क्रंब भी मिला डिए हमें मिला इसमें अच्छे से जीरा बोर्डर लीम्बू का भाएज तक्रंड मिला तो इस तरह से हम पूरे कटलीस बना लेंगे इस टाइप के इस साइज के बना लेंगे हम यह हमने बटाने और आलू को अच्छे से इस तरह से से हैंड बलंडर करके से रफली मोटा-मोटा पिस लिया है से अब इसे हम बगा रहेंगे हिस्तों चलीए इस में सबसे पहले हम पांच हैाई टेबल शें ऊतना तेल डालेंगे सौग िराम अतना तेल डाल दींगे के उसके बाताइप ने इसमें हमने पांच से टेबल शीं ऊतना तेल डाल तीज फिर यह जो प्याज रिखी थी हमें यह डाल देंगे इसमें अस्तरासी इसे अच्छे ते कांसरन हुए तक इसे दूनींगे हम 4-5 मिट तक इसे प्राइ होने देंगे जिसके बाद इसमें जब मसाले डालें यह हमारी प्याज गोर्डन ब्रॉन हो चुके है इसमें हम सबसे पहले यह जो अत्रा क्लेशन का पेस्ट रखा था यह डाल देंगे इसमें हमने हरी मिर्ची तिसके रखी की डालने के लिए हम इसमें थोड़ी थी हरी मिर्ची डाल रहे हैं कि हम वो लाल मिर्ची का जो लाल मिर्ची की चट्मी की तिसके लाल मिर्ची भी पिसी भी थोड़ी से डाल रहे हैं हरी मिर्ची में की लाल मिर्ची हमने पिसे थे तो उसका भी थोड़ा सम पानीस में डाली है पाणी तरा से डाली, और यह ताधी, ताजी ताधी फ्रेश लाल मिल्ची फीसी पिक जाएंगे फिर जुआ पौड़ कर्कें, ये भी डाल देगे और ये फिर धनीय की पुखनी डाल देंगे फिर ये जो जीरा पॉड़ा रखा था हमें ये भी डाल देंगे इसमें और ये टामाटी प्यूरी जह हमने पिसके रखी थी ये भी डाल इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर और दो-ती मिनिट इसे पकने देंगे गरम मसाला हम एकताम आखिर में डालेंगे फिर जो हमारा बटाने या रालू वाला बैटर है वो इसमें डाल देंगे फिर नम्मक हम चक कर डालेंगे आदा टीस्पून उतनी हम हल्दी डालेंगे इसमें साथी साथ इसमें नम्मक भी डालेंगे बटाने आर आलू में भी नम्मक डाला था इसलिए हम अब इसमें एक टीस्पून उतनी ही नम्मक डालींगे अगर लगा तो हम और चक्कर डालेंगे बाद में गाविलस के देते हैं इस अग्णियों आद्ञेन कि अपिए नसदिकरांगे। आधाम उबारेटीट, पूरेटा प्लीट, जिलड़ा उबारेटी आधा मिक्सूनुनुनुनुनुनुनु कट्लीज बनाईगे, थोड़ा से आदा कब पानी डाले इसमें, हमें इसमें और आदा कब पानी डाला हैं, बस हमें इतना ही गाड़ा रहने देना है इसे, आप हम इसके बाद इसे 4-5 मिनित पकने के बाद हम आलू के पैटिस बना लेगे, उसे हलका सा एक पैन में फ्राइ कर हम इसे इस पर हम ये अलू के पैटिस के बनाए थे हमे रूर्गो फ्राइ करें हमें तक हलंके प्राइ करें हैं, यथीति तरह से गोल्डन व्राहावन हने तक पल्टा दिया है। इस तरह से इतना ही हमें इसे ब्राऊन है रेंद आँँ, अइसमने घया, जल देग था दिया कम जोड़े से टेल में से प्राइए कर रहे हैं, इसी तरह हम पूरे प्रैटिस प्राइख कर लें, एक एक करके पूरे तल लेरे हैं, इसे हम निकाल लूगे, ऐसे खिरा हम बाद में रगणा पड़िर प्लेट और फिर एक सर्विंग प्लेट में निकाल के से गारिशिंग करें लीजिए हमारे आलो और बटाने की रगड़े की पैट्रीस तयार है अब इस पर हम रगड़ा डालेंगे इस तरह से इस पर तो चलिए हम इस पर इमली की चट्नी और लाल चट्नी और गिरीन पुदीनी की चट्नी डालेंगे इसकी रेसिपी हमने डाले हैं आप इसमें हमारे रेसिपी में चट्नीयों की तरीखे देख लेए तो चलिए सबसे पहले इमली की चट्नी डालेंगे हम इस तरह से इसके इसके बाद इस पर लाल चितने डालेंगे जो हमने हरी मिर्ची की लाल मिर्ची से बनाई फिर इस पर हम ये नमकिन वाली बूंदी और सियो डालें इस तरह से अच्छी से डालेंगे फिर हरा धनिया और प्यास डालेंगे थोड़ा सा हम पर दही डाल रहे हैं यह ओप्षन है आप नहीं भी डालना चाहें तो नहीं डाल सकते हम चक्के का डही डाल रहे हैं इस तरह से तो लीजिए रहनों यह हमारी रगड़ा रगड़ा पेटिस तयार है आप इससे घर में जुरूर ट्राय करें और अपने प्रेंट से जुरूर शेर करें मुझे जुरूर बताएं अल्लाहाओं